हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूँ आप सब ठीक ठाक होंगे। अभी जो है ग्यारह बज गए हैं, साढ़े ग्यारह, और लेटा हुआ था तो पता था आज जो है संडे है तो स्कूल तो जाना ही पड़ेगा। इससे पहले सा, साढ़े सात बजे उठा, सॉरी साढ़े नौ बजे उठा। फ़ोन तो आया नहीं था क्योंकि मैडम की सिस्टर गई नहीं थी हॉस्पिटल, तो साढ़े नौ बजे फ़ोन की, कॉफ़ी चाय जो भी था ला कर दिया मैडम के जो है सिस्टर को, उसकी डॉटर को। तो एक घंटा उसके बाद लेटा हुआ था तो साढ़े ग्यारह बज गए। तो मैडम फ़ोन किए, शेख यल्ला मदरसा। तो अभी आके गाड़ी में पानी डाल के जो है गाड़ी स्टार्ट करके इसे चला के बैठा हूँ और इंतज़ार कर रहा हूँ जो है शायद आ रही है। अब मदरसे पे जाके जो है सनाबेल जाके फिर वहाँ पे आपसे बात करता हूँ, ठीक है। तो फ्रेंड्स अभी जो है बारह बज के पच्चीस मिनट हो रहे हैं और आ गया हूँ सनाबेल। अभी जो है मदरसे की छुट्टी भी हो गई है, जो छोटे वाले क्लास हैं। असल बात जो है ना, ये आखिरी साल है समझ लीजिए। हाँ, तो अभी जब छुट्टी होगा तो दो महीने का छुट्टी होगा, तो इसी वजह से अभी जो एग्ज़ाम चल रहा है तो सब जो है अब पेपर वेपर हो गया इनका, तो जब जा रहे हैं सब विदा होकर <laughs> तो वो क्या बोलते हैं, अरे वो गांजा क्या बोलते हैं, वो होता है जो मारते हैं फच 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 निकलता है, वो सब ली हैं। उसके बाद फूल झालर सब ऐसे उड़ा रही हैं आपस में, जो मतलब फ्रेंड्स हैं अपने, उनसे मिल के विदा ले रही हैं। हाँ <laughs> तो जो है ऐसे विदा हो रही थी दो तीन लोग, हाँ ऐसे गले लग रही थी, फूल बरसा रही थी, दो तीन लोग थी। अब हम और मैडम गाड़ी में थे तो वहीं रोड रोडवे पे जो है खड़ी थी स्कूल एक समनवा। तो मैडम कह रही क्या कर रही हो, हो अस्तगफिरुल्लाह, ये क्या कर रही हैं सब। हमने कहा विदा हो रही हैं। <laughs> सेल्फी वेल्फी ले रही थी सब। हाँ हाँ, जाहिर सी बात है भैया, अभी देखो इस स्कूल के बाद कहाँ कहाँ सब दोनों जाएंगे तीनों, सही है कि नहीं? तो होता है जैसे अपने इधर होता है <laughs> साल के आखिरी में गाना होगा, हाँ विदाई होगा <laughs> रोएंगे, तो इसलिए यहाँ पर भी होते हैं कुछ। <laughs> अभी तो देखा नहीं, बस वही केवल देखा था, अभी आ रहा था तो फिर से देखा। हाँ तो मैडम बैठी थी तो फोटो नहीं लिया, नहीं तो लिया होता। चलिए लेते हैं यार, तो थोड़ा नाश्ता वाश्ता किया जाए। वैसे नाश्ता तो मैं करता नहीं <laughs> ना तो जानता हूँ नाश्ता क्या होता है। खाओ तो भरपेट खाओ, नहीं तो खाओ ही ना, सही कि नहीं। नाश्ता जाए वही बस चाय लेते हैं, चाय हो गया, उसके बाद साथ में जो है सैंडविच हो गया, हाँ यही सब लेते हैं। कब जब भूख लगी रहती है तब लेते हैं, वैसे आदत नहीं है ब्रेकफास्ट करने का हमारा। तो फ्रेंड्स अभी जो है गया था, चाय लाया हूँ, हम्म चाय है और उसके बाद रोटी है और चनाचूर यानी नमकीन, रोटी और नमकीन लाया हूँ। और Room से जो है लाया हूँ चिकन बनाकर। हाँ तो ये जो चिकन है ये इसमें बिरयानी का मसाला डाल के केवल चिकन बनाया था। तो रोटी है और चिकन है। पहले चाय और नमकीन को खा लेता हूँ, उसके बाद जो है टाइम तो बहुत है, जब भूख लगेगी तो खाएंगे रोटी और चिकन। हाँ तो फ्रेंड्स जो है अभी बज गए हैं चार और जो है छुट्टी हो गई है आज, क्योंकि जो है शायद एग्ज़ाम चालू चालू है आज से, तो जो है छुट्टी हो गई है। अब देखो हमारी मैडम कब निकलती है, हाँ कब निकलेगी, कब जाएंगे Room पे। वही इनका वही है छः, हमें पता है। तो आज बात करते हैं House Driver की सैलरी कितनी होती है, काम क्या होता है, ठीक है। House Driver जो होते हैं, जो नए होते हैं, उनकी सैलरी जो है तेरह चौदह होती है। तेरह सौ चौदह सौ रुपये सऊदी रियाल उनकी सैलरी होती है। और क्या होता है, क्यों होता है, क्योंकि सबसे पहले ये बोलते हैं कि इनके पास जो है, इसके पास रुखसा नहीं, मतलब लाइसेंस नहीं है, इनकी इसके पास जो है अरबी बोलने का भाषा नहीं मालूम, रोड नहीं मालूम, चलो भैया इनको सिखाना पड़ेगा, चलो भैया चलो नया है, चलो कोई बात नहीं। तेरह चौदह सौ इनकी सैलरी होती है। जो नए होते हैं उनकी सैलरी दो हज़ार, अट्ठारह सौ, पच्चीस सौ भी तक होती है। कुछ होते हैं जिनकी पच्चीस पच्चीस सौ है, दो दो हज़ार है। और कुछ ऐसे भी हैं जिनके पास लाइसेंस है, एक्सपीरियंस है, मतलब पुराने हैं, लेकिन बेचारे मजबूरी में आते हैं। हाँ तो वो भी जब मजबूरी कहते हैं ना, मजबूरी का नाम महात्मा गांधी, तो वो भी अट्ठारह सौ सत्रह सौ में आगे पड़े हैं इधर भी। हाँ ऐसा है नहीं कि मतलब सबका जो है पच्चीस सौ तीन हज़ार रहेगा। कुछ ऐसे हैं जो अट्ठारह सौ में ही आए हैं, पुराने वाले जिनके पास लाइसेंस है, ठीक है, अरबी भी मालूम, रोड भी मालूम, तो ऐसा होता है। और रह गया काम, काम धाम क्या होता है driver का, बस भैया अगर Job है, Job कोई भी काम है, जिस driver मतलब driver को अगर रखी है तो अगर उसका कोई काम धाम है, Job है, बिजनेस है, तो आएगी जाएगी Job पे उस, तो उसमें क्या होता है, एक टाइम होता है, टाइम से आओ जाओ खाओ पियो, उसमें दिक्कत नहीं होता। लेकिन अगर जिसका Job नहीं होता, रिटायरमेंट हो गया है, केवल घूमने के लिए driver रखी है, तब तो भाई ये गड़बड़ है। तो कोनो भरोसा नहीं उसका, कोई भरोसा नहीं कब आएगी कब जाएगी कब फ़ोन कर देगी, कोई भरोसा नहीं। ये तो हो गई काम की। और काम ये होता है driver का, घर धो लो, गाड़ी धुलो, बाजार जाओ, हाँ करना पड़ता है सब। ये जो है काम जो है बिगाड़े हैं बांग्लादेशी ने। हाँ, बांग्लादेशी वालों ने, जैसे अपने यहाँ के बिहारी जो हैं, ठीक है, दस रुपए में बोलेंगे हम पूरा का पूरा कमवा कर डालेंगे, और वहीं उसी काम को दूसरे वाले लोग बोलेंगे हम दो सौ पाँच सौ लेंगे, वहीं बिहारी बोलेगा नहीं हम पचास रुपये में कर देंगे। तो वैसे यहाँ पर बंगाली हैं, ठीक है, बंगाली वो जो है अगर सामने वाला जो है बोलेगा हम सौ रुपये में काम करेंगे, तो बंगाली बोलेगा नहीं हम पचास रुपये में घर गाड़ी सब धूल डालेंगे। तो भैया वही उनकी आदत पड़ गई है सऊदी की कि बंगाली पचास रुपये ले रहा है और तुम सौ दो सौ मांग रहे हो, तो हमें तुम्हें नहीं चाहिए, हम बंगाली से धुलवाएंगे। तो ज़्यादा जो है बंगाली घर गाड़ी सब चीज़ धोते हुए वही पाओगे आप, हाँ <laughs> वही धोलेंगे। तो House Driver का भी जो वही काम बिगाड़े हैं, हाँ वो लोग वही ही बिगाड़े हैं। House Driver में पहले आए तो मान लो चौदह सौ रुपये सैलरी है, चलो तो प्रेम से बोल दिया घर भी धुल दो, सौ रुपये के बजाय पचास रुपये तुम्हें अलग से देंगे, गाड़ी धुल दो पचास रुपये देंगे, लो चौदह सौ के बजाय दो सौ बढ़ गया, सौ सौ रुपये लो, अब चौदह दो सोलह, सोलह सौ रुपये में घर धुल रहा है, गाड़ी धुल रहा है। कब? महीने में बीस दिन पच्चीस दिन, यानी रोज एक दिन अतरा के दूसरे दिन घर गाड़ी दोनों धो रहा है सोलह सौ में। और सैलरी कितना है? चौदह सौ, दो सौ रुपये सौ गाड़ी का सौ घर का। तो यही बिगाड़ के गए हैं जो अब जो driver आते हैं तो भैया पहले बताएंगे नहीं, एक बात तो तय है। जब वो जब कहीं अपने जब कोई भी driver आता है सऊदी या कहीं पर भी, तो एजेंट नहीं बताता है कि तुम्हें घर धुलना पड़ेगा, गाड़ी धुलना पड़ेगा, नहीं तो मना कर देगा ना कि हम नहीं जाएंगे। तो ये बता के आते हैं कि तुम्हें बस गाड़ी चलाना है, लेके छोड़ना है, आना है।
बस यही बताएगा, उसके अलावा और कुछ बताएगा नहीं। लेकिन यहाँ आने के बाद असली सच्चाई तब पता चलती है। और एक बात और है, जब वहाँ घर पे रहोगे ना, जब एजेंट बोलेगा फैमिली नहीं बड़ी है, उसकी माँ है या उसका बुढ़वा है, दो ही लोग हैं, बस ले जाना है ले आना या घुमाना है, अब बाकी आराम से सोना है, कोई काम धाम नहीं। लेकिन असली सच्चाई यहाँ पे आके पता चलती है क्या, आज ये आई तो कल वो आई, परसों वो आई, तरसों वो आई, का पता चला साला जो है छह लोग एक के बाद एक, एक के बाद एक, हाँ कोई वहाँ जा रही है, कोई वहाँ जा रही है, कोई वहाँ जा रही है, रास्ते में हो तभी फोन आ रहा है। तो यहाँ आने के बाद तब पता चलता है सच्चाई कि असल में काम है क्या। हाँ, तब यहाँ पता चलता है। जब आता है कहता है वो बहन चोद गड़बड़ होगी, बोला था कि लेके आना है लेके जाना है, दो ही परिवार हैं, दो ही लोग, और यहाँ तो मुर्गी का बच्चा भी आ गए हैं सबके सब। हाँ, कितनी मुर्गी हैं उसकी गिनती नहीं, उसके बच्चे हैं उसका भी गिनती नहीं। ऐसा होता है, बहुत से ऐसे लोग हैं उनके साथ ऐसा हुआ है। हाँ, ऐसी कोई बात नहीं। आओ फिर जब होगा एक महीना तो घर धुल दो, गाड़ी धुल दो। अब मान लो कहीं बोलेगा क्यों धुले, कहेगा नहीं धुल दो। वो अगर अकड़ेगा driver, कहेगा नहीं धुलेंगे, तो बोला मैं पैसा देता हूँ, उसी में जो तुम्हारा सैलरी है उसी में देता हूँ दो सौ रुपये घर का गाड़ी का। बोलेगा मेरा तो सैलरी चौदह सौ है, बोलेगा नहीं तुम्हारा तो बारह सौ है, घर गाड़ी का चौदह सौ हुआ, दो सौ घर का। <laughs> ले भैया फंस गई बात। अब भाई मजबूरी में बारह सौ क्या करेगा, सही है कि नहीं? तो जाहिर सी बात है धुलना पड़ेगा, क्योंकि जो पहले बिगाड़ के गए हैं, अगर पता रहेगा कोई धुलेगा नहीं। तो ये है driver की जो है सच्चाई, यही है काम, ठीक है। ऐसा कि नहीं कि मैं भी नहीं था, मैं भी गाड़ी धुलता था, घर धुलता था, हाँ, लेकिन अब नहीं धुलता। मैं तो अपने मन मौजी हूँ। मुझसे बोलता था एक दिन गाड़ी एक दिन घर, एक दिन गाड़ी, हमने कहा ठीक, हमारा एक ही जवाब ओके ओके। कभी भी आता था शेख गाड़ी घर ओके ओके, और इससे अलावा एक शब्द नहीं। वो भी बोर हो जाता था, कहता मैं तुमसे जब भी बोलता तुम एक ही बात ओके ओके, तो तो फिर भी मैं कहता था ओके। <laughs> हाँ, मेरे यार दोस्त से कई बार बोला ये जो है काम धाम नहीं करता। हाँ, तो हम तो मैं बोलूँ क्या करूँ क्या करूँ, टाइम रहेगा तब तो, टाइम रहेगा तब तो कि आऊँ उसके बाद उठा के लगूँ धुलने। हाँ, भाई टाइम मिलेगा धुलेंगे, नहीं मिलेगा नहीं धुलेंगे, काम खत्म। अभी जब आया हूँ तो घर गाड़ी नहीं धुलता, केवल गाड़ी जो चलाता हूँ ना यही भर पोछा लगा देता हूँ। धुलना तो मुझे याद नहीं कब धुलता हूँ कब नहीं। बस एक बोतल पानी रहता है गाड़ी में जो रेडी वाटर में डालता हूँ, उसी एक बोतल में आधा बोतल में गाड़ी धुल जाती है <laughs> पोछा मार देता हूँ और उसके बाद जो है आधा बच जाता है। और घर जो है बंगाली आता है वो धुलता है। हमने कहा शुक्र है बहन चोद, अगर वही हम दो सौ मांगे, हाँ अगर वही दो सौ हम मांगे कि हमें दो, हम धुल रहे हैं, ऐसा नहीं कि हम नहीं धुलते थे, अगर हम धुल धुलते भी थे लेकिन अगर हम मांगते तो नहीं देता बहन चोद, गाली दे के बोल रहा हूँ, नहीं देता, सबकी यही बात है, देता नहीं। हाँ कहता है अना मिस्कीन माफी फुलूस, बहन के लौड़े, ऐसे लोगों ना गाली निकलने का मन करता है। लेकिन वही अब दो सौ रुपये बंगाली को दे रहा है, हाँ तो उसके लिए पैसा है। अब हम बोले रहन दो हम धुलेंगे, हाँ हम साफ करेंगे, दो सौ रुपये हमें दो, मिस्कीन माफी फुलूस। तो इससे अच्छा भैया तू उसी को दे दो सौ रुपये, तुम्हारा दो सौ रुपये उसी को मुबारक, हमें नहीं चाहिए <laughs> हमें नहीं चाहिए, हम सत्रह सौ में खुश हैं <laughs> हाँ नहीं पालना हमें जहमा। अगर अब इस बार बोलेगा ना, इस बार बोले घर गाड़ी धुलो, तो हम कह देंगे ठीक है पैसा दो, हाँ भाई पैसा दो, काम खत्म, लेकिन ना धुलेंगे हम, चाहे हाँ या ना, बस। बकाला जाओ, यानी सुपर मार्केट जाओ, कुछ भी घटी जाओ लाओ, हाँ ये होता है driver का काम। वैसे अगर देखा जाए एकदम बोरिंग काम है, आराम तो है, ऐसा है नहीं कि बोझा उठा के फिरना रहता है, गाड़ियाँ चलानी रहती है। बस क्या है ना, जब पित्त पद फोन आता है तो दहिया लाल हो जाती है। अरे एक ही बार फोन करो, जो मंगाना एक ही बार मंगाओ, चाहे छः घंटा लग जाए बहन के लौड़े, एक ही बार जाओ लेके आओ, आराम से चैन से रहो। लेकिन नहीं नहीं, आधा घंटा के बाद फोन आएगा एक रोटी, फिर बीस मिनट के बाद फोन आएगा एक चाय, फिर कपड़ा निकाल के जो ऐसे लेटो तो हाँ बताती चाहिए, चलो। फिर जब कपड़ा निकाल के लेट के जो खाने जाओ, कॉफ़ी चाहिए।
हाँ, कोई गारंटी नहीं है। मैं तो ये सोचता हूँ साला मदरसा ही चालू रहे, मतलब Job ही चालू रहे हमेशा, क्योंकि जब Job रहती है ना तो एक टाइम रहता है, टाइम से आओ जाओ कोई दिक्कत नहीं, टाइम टू टाइम। लेकिन जब छुट्टी रहता है ना तो समझ लो भैया कोई गारंटी नहीं कब फ़ोन आ जाए, कहाँ जाए, कोई गारंटी नहीं। तो आज का ये वीडियो ब्लॉग यहीं तक। तो ये था एक सच्चाई House Driver की। अब फिलहाल छुट्टी हो गया है, सारे के सारे आ रहे हैं। अब देखिए मैडम कब कॉल करती है, कितने बजे घर पहुंचते हैं Room पे। अब वो ऐसे खाना भी तो ला के रखे हैं, खाए नहीं, बस वही चाय और नमकीन जो है बोल रहे हैं वही खाए पिए हैं। ये जो मैं चीज़ें बताया हूँ House Driver के बारे में, अगर किसी को बुरा लगा हो तो यार दिल पे मत लेना, ये एक सच्चाई है, ठीक है। <laughs> सच्चाई है, दिल पे मत लेना, ठीक है। तो फ्रेंड्स आज का वीडियो ब्लॉग बस इतना ही, और आज दीजिए अपने भाई को इजाज़त, और मिलते हैं कल एक नए टॉपिक के साथ, कल एक नया बात बताऊंगा, ठीक है। और आज का वीडियो ब्लॉग यहीं पे ख़त्म करते हैं। और अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए, और अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दीजिए। और मिलते हैं कल एक नए वीडियो ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।